हलो दोस्तो आज हम बात करेंगे बच्चों को मच्छरों से बचाने के बारे में छोटे बच्चों को किस तरह मच्छर की प्रकोब से बचाया जा सकता है लेकिन उससे पहले हमारे हेल्थ केर चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ सुनाली सकसैना दोस्तो अगर आपने अब तक हमारे हेल्थ केर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली सबी वीडियो का आप लाब उठा सकें गर्मिया शुरू होते ही मच्छरों का प्रकोब बढ़ जाता है मच्छरों के कारण मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया और कई संक्रामक रोगों का खत्रा रहता है ऐसे में खुद की और बच्चों की देखबाल करना बेहर जरूरी हो जाता है क्योंकि इस मौसम में बिमारियां तेजी से फैलती हैं अगर आप भी घर में छोटे बच्चे हैं तो उन्हें मच्छर के प्रकोब से बचा कर रखें बच्चों को मच्छर से बचाने के लिए कुछ खास बातों का ध्यान रखना बहर जरूरी है यहां हमने आपको कुछ ऐसी टिप्स बताई हैं जिससे आप अपने बच्चों को मच्छर से बचा सकते हैं तो आईए जानते हैं उन टिप्स के बारे में नमबर वन बच्चों को फुल स्लीव के कपड़े पहनाएं प्राकृतिक कीट नियंतरन का एक अच्छा रूप अपने हाथ और पैरों को कवर करना है जबकि एक मच्छर बहुत पतले कपड़ों के माध्यम से इन्हें रोकना आसान नहीं है बलकि थोड़े मोटे कपड़े पह परिशानी होती है इसलिए जब आप अपने बरामदे में बैठे हो तो पंखे या ओवर हैड पंखे का उप्योग करने के बारे में सोचें ऐसे में मच्छरों को आपके और आपके बच्चे के नजदी काने में परिशानी होगी अपने याड में रखे पानी को हटा दें जिससे मच्छरों का प्रजनन रोका जा सकता है याड में रखे पानी में पक्षी इसनान करते हैं और गंदगी भर देते हैं इसके अलावा घर के आसपास सफाई रखें अगर कहीं भी मच्छर पनप रहे हैं तो वहीं करें मच्छर दानी मच्छरों को भगाता तो नहीं है लेकिन यह आपके बच्चे को मच्छरों से बचाता जरूर है बारिक जाल वाली मच्छर दानी में मच्छर नहीं घुस पाते ऐसे में आपका बच्चा मच्छर से सुरक्षित रहता है इससे किसी तरह की परेशानी भी नहीं होगी नमबर फाइफ घरेलू नुस्खे कई जड़ी बूटियां प्राकर्तिक रूप से मच्छरों को दूर भगाती हैं आपने निश्चित रूप से सैट्रो नेला के बारे में सुना होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि लहसुन, लेमन ग्रास, देवदार, तुलसी, निलगिरी, लेवेंडर, पिपरमेंट, प्याज और मेरी गोल्ड भी छोटे बगर्स को रोकते हैं आप अपने बरामदे में और छट पर चारों और इन जड़ी बूटियों को लगा कर मच्छरों को आप से दूर रख सकते हैं दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर आपको ह हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शियर करें थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो